सारे किसान भाइयों को नमस्कार, जय जवान जय किसान। मैं Parmod Kumar Rajasthan के Hanumangarh ज़िले के Tibi गांव से हूं। पाँच जुलाई को PR-124 variety की तरवत्तर खेत में मैंने फर्स्ट टाइम DSR की है। तेईस घंटा बीज को भिगोया है। डेढ़ इंच की गहराई तक इसको मैंने DSR किया था। इसका जर्मिनेशन काफ़ी अच्छा हो गया था। बारह जुलाई को काफ़ी हमारे एरिया के अंदर काफ़ी बरसात थी, तो एक बार मेरे को लग रहा कि शायद मैं कामयाब ना हूँ या मैं फेल हो जाऊँगा, पर उसके बाद में कुछ मेरी मेहनत थी, कुछ ऊपर वाले की कृपा हुई, तो ये मेरा DSR खूब अच्छी तरह चल पड़ा। अब मैंने अपने जो ये चार बीघा का प्लॉट है, इसके अंदर दस गट्टे यूरिया, चार गट्टे सुपर और दो लीटर जीवरस का उपयोग किया है। अगर आज मैं बोलूं कि मेरी इस DSR की कामयाबी के पीछे जो तीन चार लोगों का हाथ है, तो सबसे पहले मैं गुरविंदर सिंह बाजवा भाई साहब और प्रगट भाई साहब का बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूं कि उन्होंने मेरी खूब हेल्प की है। ये DSR मैंने जो मेरे Hanumangarh के मित्र है परमात्मा जी खोसा, तो उन्हीं की मशीन है, उन्हीं के ट्रैक्टर और उन्होंने, उन्होंने ये मेरा चार बीघा का प्लॉट DSR करवाया था, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद है। एक मेरे फ्रेंड हैं, बड़े भाई साहब हैं, गुरमीत सिंह बराड़, जो पहले हमारे गांव में ही रहते थे, अब वो Punjab के अंदर चले गए हैं, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद है। उन्होंने जैसे जैसे बताया वैसे मैं करता गया। एक मेरे बड़े अच्छे यार मित्र हैं जी, जिनसे लगभग लगभग मोस्टली मेरी रोज़ ही बात होती है, तरविंदर सिंह भाई साहब। तो उन्होंने और मैंने यही सोचा कि भले कुछ भी हो जाए, उन्होंने भी फर्स्ट टाइम DSR की है जी, तो उनका भी बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया DSR है। तो मतलब हम, हम दोनों की ये है कि चाहे कैसा भी हो, अपनी ये प्लॉट रखना ही रखना है, कि अपने हंड्रेड परसेंट कामयाब होना ही होना है। देखो किसान का क्या है जी, किसान ने मेहनत करनी है, जो रंग लगाने हैं वो तो सारे नीली छतरी वाले ने लगाने हैं। तो आज मेरे को ये लग रहा है कि अभी जो DSR जो सियाड़ से सियाड़ की दूरी है, जो नौ इंच है, वो मेरे को कम लग रही है जी। तो मैं तो अगली साल हम दोनों तो यही विचार किया मैंने वो तरविंदर भाई साहब ने कि अभी अपने अगर अगली साल मशीन बना रहे हैं तो उसका जो सियाड़ से सियाड़ की दूरी है वो कम से कम बारह इंच रखेंगे। तो आज मेरे ये DSR का ये हाल है जी, तो अगर अंदर से मैं निकलूँ तो अंदर से निकला नहीं जा रहा जी। तो मैं तो सारे किसान भाइयों को यही बोलूँगा, जो पुरानी टेक्नोलॉजी को छोड़ के नई टेक्नोलॉजी को अपनाओ, DSR करो, पानी की कम से कम पच्चीस से तीस परसेंट, परसेंट तक बचत है। देखो किसान ही किसान, अगर किसान और किसानी को बचाना है तो किसानों को एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ेगी।
आमदनी का तो मुझे पता नहीं जी, पर जो खर्चे हैं, खर्चे कम करके अपने अपनी आमदनी बढ़ा सकते हैं। और ये खर्चे कम कैसे होंगे? ये DSR से होंगे जी। तो मेरा मोटा मोटा ये आइडिया है, जैसे हमारे Rajasthan के अंदर पाँच कनाल का एक बीघा है तो उसके अंदर पाँच हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से अपने बचा के तो जो भी ज़मींदार भाई अपनी खूब अच्छी बचत कर सकते हैं या अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। तो मैं तो सभी किसान भाइयों को ये बोलता हूँ, किसान भाइयों, कद्दू को छोड़ो, DSR अपनाओ, ताकि अपने जो धरती माता को बचा सकें, इस पानी को बचा सकें, इस वातावरण को बचा सकें। अगर यही हाल चलता रहा ना तो आने वाली पीढ़ी के लिए तो छोड़ो, इस पीढ़ी के लिए भी पानी पीने लायक नहीं बचेगा। ये अपनी कंडीशन होने वाली है कुछ सालों के अंदर। सरकारें देखो, सरकारों ने कुछ नहीं करना, ना किसी कांग्रेस ने करना, ना बीजेपी बीजेपी ने करना, किसी किसी सरकार ने नहीं करना। पर अगर अपने किसान भाई अगर समझदार हो गए तो अपने इस किसानी को एक किसानी को एक ऐसा ऐसा बिजनेस बनाओ कि लोग अपने बात करें। किसानी खेती से बढ़िया कोई बिजनेस नहीं है जी। तो धन्यवाद है सभी का जी जिन्होंने मेरे DSR के अंदर हेल्प की। पर आज मैं ये मेरी DSR की फसल देखो, देख के तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट कामयाब हूँ और अगले साल से मैं मेरे सारे खेत DSR करूँ हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो धन्यवाद सभी सभी भाइयों का। जय जवान, जय किसान।